नमस्कार, मैं ashish rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। एक झटका तो ये कि CBI ने arvind kejriwal को तिहाड़ जेल से गिरफ्तार कर लिया। दूसरी चीज ये कि दिल्ली हाईकोर्ट जो है वो arvind kejriwal के जमानत पर रोक लगा दी। और तीसरा बड़ा झटका कि सुप्रीम कोर्ट ने भी arvind kejriwal को झटका देते हुए जमानत को पूरी तरीके से खारिज कर दिया। यानी चारों तरफ से arvind kejriwal को झटका, झटका, सिर्फ और सिर्फ झटका, मतलब कहीं से भी राहत मिलती हुई नहीं दिख रही है। तो सुप्रीम कोर्ट का एक्शन और उसके बाद दिल्ली हाईकोर्ट का एक्शन और राउज एवेन्यू कोर्ट की वैकेशन बेंच ने जो गलती करी जमानत दे करके राउज एवेन्यू कोर्ट को करी फटकार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के तरफ से। तो ये एक ऐसा पहलू है जिससे कि arvind kejriwal की अब जितनी समस्या पहले थी उससे कहीं ज्यादा अब दोगुना बढ़ चुकी है। लेकिन इस पे सियासी घमासान मचा हुआ है और इस पे वाद विवाद प्रतिक्रियाएं जो है वो पूरी तरीके से शुरू हो गई है। लेकिन इस पर क्या-क्या बड़ी फैक्ट्स हैं, क्या-क्या बड़ी चीजें सामने आई है, वो तमाम चीजें आपको दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले देखिए जो खबर आ रही है कि बीजेपी के बड़े प्रवक्ता हैं मनजिंदर सिंह सिरसा, जिन्होंने कहा है कि हाईकोर्ट का मानना है कि arvind kejriwal के खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं। और जो उन्होंने यह भी कहा कि मैं बार-बार कहता आया हूं कि arvind kejriwal ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो लालू यादव के बाद सबसे ज्यादा समय तक जेल में रहे हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको क्लियर अगर मैं सारी चीजें अगर बताऊं तो कहीं ना कहीं ये जो मनजिंदर सिंह जो हैं वो हमेशा से बेबाक तरीके से अपनी बातें रखते हैं। और ये बात बिल्कुल सत्य है कि हाईकोर्ट का मानना है कि arvind kejriwal के खिलाफ पर्याप्त सबूत है। अब जब पर्याप्त सबूत हैं तो इसमें तो कोई दो मत राय है ही नहीं कि इनको जेल में लंबा नहीं भेजना चाहिए। अब ये पूरी तरीके से लंबा नप चुके हैं क्योंकि चारों तरफ से इनको सिर्फ और सिर्फ झटका मिल रही है। और देखिए, लालू प्रसाद यादव से कंपैरिजन करना और उससे कहीं ज्यादा ये जेल में रहे तो ये तो और शर्म की बात हो गई। अब देखिए, इस पे पॉलिटिक्स तो चल ही रहा है। अब देखिए, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रोज नई नई स्क्रिप्ट बनाते हैं, तो बीजेपी तो जो बात सत्य होती है वही बोल रही है। अब देखिए, बीजेपी के बड़े प्रवक्ता हैं वीरेंद्र सचदेवा जी, इन्होंने कहा दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले पर राउज एवेन्यू कोर्ट की तरफ से जमानत देने पे रोक लगाई गई, स्टे दिया गया दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से और जमानत पे रोक लगा दी गई। तो इस पर जो वीरेंद्र सचदेवा जी हैं उन्होंने साफ तौर पे कहा कि मैं न्यायालय के फैसले का स्वागत करता हूं। एक बात तो तय है कि दिल्ली के शराब घोटाले में arvind kejriwal ने भ्रष्टाचार किया और व्यक्तिगत तौर पर वे शामिल थे। मैं 9 अप्रैल का हाईकोर्ट का ऑर्डर याद दिलाना चाहता हूं, जिसमें उन्होंने स्पष्ट किया है कि arvind kejriwal की गिरफ्तारी वैध है।
और जांच एजेंसी के पास पर्याप्त सबूत हैं। हमारा मानना है कि जो लोग भी शराब घोटाले में शामिल हैं उन्हें कठोर सजा मिलनी चाहिए। तो देखिए, वीरेंद्र सचदेवा जी ने तो बहुत बड़े फैक्ट्स, बहुत बड़ी बात कह दी, इससे आम आदमी पार्टी में पूरी तरीके से अफरा तफरी मची हुई है। अब देखिए, दिल्ली हाईकोर्ट ने भी बड़ा स्टेटमेंट दे दिया है कि arvind kejriwal के खिलाफ ED द्वारा पेश की गई सामग्री का उचित आकलन नहीं किया गया। निचली अदालत ने जो कृत किया, जो उनके साथ बर्ताव किया ED के वकील के त, के तरफ से और उनको बहस करने पे रोक लगाई, उसका पूरी तरीके से जो तिरस्कार किया दिल्ली हाई कोर्ट ने, और इस चीज को समझा कि एक सरकारी वकील इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से उनको यह भी मौका नहीं दिया गया कोर्ट में अपनी दलील रखने का, बहस करने का। ये बहुत शर्म की बात है, ये इंसाफ के मंदिर में एक बहुत बड़ा पाप है। अब देखिए यहां पर कि जज ने कहा है कि हमारा मानना है कि हाईकोर्ट पहले की गिरफ्तारी को सही ठहराने का आदेश दे चुका है, ऐसे में वेकेशन जज की जो गिरफ्तारी को गलत ठहराने की टिप्पणी जो है वो नहीं करनी चाहिए थी। तो ये सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि जज साहब पहले भी ये बात कह चुके हैं कि हाईकोर्ट ने गिरफ्तारी को जो है वो सही ठहराने का आदेश दे दिया है, पहले ही दे दिया था कि जो गिरफ्तारी arvind kejriwal की हुई है वो बिल्कुल सही है, इसमें कोई दो मत राय नहीं है। लेकिन ऐसे में राउज एवेन्यू कोर्ट की वेकेशन बेंच की जज को गिरफ्तारी को गलत ठहराने की गलत टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, ये बहुत ही गलत है, ये पाप है। और वो भी बिना आप फाइल पढ़े arvind kejriwal की आप उनको जमानत कैसे दे सकते हैं, ये भी सवाल इनके ऊपर उठ रहा। अब देखिए, जस्टिस सुधीर कुमार जैन की सिंगल बेंच ने आदेश सुनना शुरू किया और जस्टिस ने कहा कि ED ने हमें बताया है कि निचली अदालत के जज ने लिखा है कि उनके पास सभी दस्तावेज देखने का समय नहीं है। अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि बेल रद्द नहीं होनी चाहिए, सभी बिंदुओं को विस्तार से देखने की जरूरत है। पीएमएलए सेक्शन 45 से जमानत के लिए दी गई दोहरी शर्त का पालन न होने की दलील काफी मजबूत है। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि यहां पर जस्टिस ने साफ तौर पे यह कहा कि निचली अदालत ने, जज ने लिखा है कि उनके पास सभी दस्तावेज देखने का समय ही नहीं। अब भैया मुझे आप ये बताइए कि जब आप दस्तावेज देखने के पास आपके पास समय ही नहीं है तो आप फिर बैठे क्यों हैं? आपके पास जब समय नहीं है और आप दस्तावेज देख भी नहीं रहे हैं और उसके बाद राहत भी दे रहे हैं, उसके बाद आप उनको जमानत भी दे रहे हैं, और जब आपके ऊपर ऐसे ऐसे कटाक्ष होते हैं तो इसके बारे में आप कोई स्टेटमेंट भी नहीं देते हैं। तो ये सबसे बड़ा सवाल राउज एवेन्यू कोर्ट की वैकेशन बेंच की जज साहब से पूछा जा रहा, जिसका सवाल का जवाब इनके पास नहीं है।
और देखिए यहाँ पर अभिषेक मनु सिंघवी जो है वो भले बिल रद्द नहीं होनी चाहिए, ये वो भले वो ड्रामा कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से जमानत मिल जाए, लेकिन जमानत का जौ तक नहीं मिल रहा है इनको। अब देखिए यहाँ पर आपको यह भी बता दूं कि अभी आम आदमी पार्टी मुख्यालय पर भ्रष्ट और तानाशाह अरविंद केजरीवाल सरकार के खिलाफ बर्खास्त डीटीसी बस मार्शलों ने अपनी बहाली की मांग को लेकर के प्रचंड प्रदर्शन किया है। पूरी तरीके से तबाही हो रही है, लेकिन इस पर आम आदमी पार्टी मुख्यालय के बाहर जो ये ड्रामा हो रहा है, इनको ये ड्रामा लगता है, आम आदमी पार्टी के लोग को ये ड्रामा लगता है। ये बेचारे ऐसे लोग हैं जिनको तनख्वाह नहीं मिला, जो लोन लेकर के अपनी घर चला रहे हैं, बच्चे की पढ़ाई करवा रहे हैं, और ये बेचारे अपने जो पैसे के लिए आम आदमी पार्टी के दफ्तर के बाहर खड़े होकर के केजरीवाल सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है, तानाशाह केजरीवाल सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है, तो इसको ये ड्रामा लगता है इन लोगों को। और ये आम आदमी पार्टी दफ्तर खुद देखिए अगस्त में हो सकता है तो इनको खाली करना पड़ेगा, ये कोर्ट का जमीन है, तो ये तो चलिए सरकारी जमीन पे भी अपना अधिकार जमाने की पूरी कोशिश करते हैं। अब यहां पर देखिए दोस्तों, यहां पर अरविंद केजरीवाल जो दिल्ली में पानी की समस्या है इसको लेकर के अब दिल्ली की जनता खुल करके इस पे बात विचार करने लगी है, इस पे बड़ी बड़ी टिप्पणियां देने लगी है। अब देखिए यहां पर दिल्ली की जनता क्या कह रही है कि अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली की जनता के साथ सिर्फ और सिर्फ विश्वासघात किया है। देखिए वो जनता जो 8-10 साल से अरविंद केजरीवाल सरकार पे भरोसा कर रही है कि ये हमारी समस्या को दूर करेगा, वो तिहाड़ जेल में बैठा हुआ है और तिहाड़ जेल में बैठ करके अपने मंत्रियों को बुला करके आदेश दे रहा कि जाओ विधायकों को कहो कि अपने क्षेत्र में जा जा करके लोगों से मिले, लेकिन एक भी विधायक उनके मिल नहीं रहे हैं, लोगों से उनकी समस्या सुलझ नहीं रही है। फिजिकली अब जनता जो है वो दिल्ली के सीएम से मिलना चाहते हैं, उनसे अपनी समस्या बात करना चाहते हैं। क्या जनता संभव है? 3 करोड़ से ज्यादा जनता तिहाड़ जेल में जाकर के उनसे मिलेगी? नहीं मिल पाएगी। तो इसीलिए तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं और आम आदमी पार्टी की मुश्किलें भी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपनी विचार व्यक्त कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर।